हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की पेपर कटिंग और ये है थर्टी फोर Chest की। थर्टी टू Chest की मैंने इससे जस्ट पहले शेयर की है, तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जा कर के देखिए उसे। और यहाँ पर मैं थर्टी फोर की बताऊँगी, तो इसके लिए हम पहले इसकी लेंथ ले लेंगे और जो एक्स्ट्रा पेपर है उसे हम कट करके हटा देंगे। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ फोर्टीन, मैं लूँगी चौदह इंच और चौदह इंच में बताने वाली हूँ। तो मैं यहाँ पे चौदह इंच की मैंने यहाँ पे पेपर की लेंथ ले ली है, बाकी को एक्स्ट्रा को हटा दिया है। अब चलिए शुरू करते हैं। मैं कुछ डिटेल में आपको समझाऊंगी, वीडियो थोड़ी लंबी है, स्किप मत कीजिएगा, लेकिन यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताने की कोशिश करूँ। इसकी लेंथ पूरी देखिए, ये है फोर्टीन, तो यहाँ पे ये हो गई है। अभी हम इस पर शुरू करेंगे करना और ये थर्टी फोर Chest है, तो यहाँ पे मैंने इसे लिख दिया है। और अब हम पहले सबसे पहले जो है ना हम इसकी लेंगे शोल्डर, तो शोल्डर हम फाइव एंड हाफ पर लेंगे, साढ़े पाँच इंच पर, तो वो मैंने यहाँ पे कर दिया है। उसी के साथ में हम आर्महोल जो लेंगे वो सिक्स इंच पे लेंगे, तो वो भी मैं यहाँ पे मार्क कर रही हूँ। और अभी स्केल से हम इसे लाइन की सीधी कर देंगे। बहुत सारे ऐसे मैं टिप्स बताऊंगी जिसमें आपको आर्महोल में झोल, कमर में झोल जो आते हैं ना, वो इसी से आपको प्रॉब्लम यहाँ पे, इसके लिए अलग से वीडियो आपको देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर देखना भी चाहें तो आप देख सकते हैं। यहाँ पे थर्टी फोर का हमें वन फोर्थ लेना है, तो एट एंड हाफ इंच होती है, चौंतीस इंच का चौथा हिस्सा साढ़े आठ इंच होता है, तो साढ़े आठ इंच पे हम यहाँ पे मार्क कर लेंगे। और उसके बाद दो इंच या डेढ़ इंच या दो इंच, जैसे कभी कभी डेढ़ इंच भी लेते हैं, तो मैं यहाँ पे आपको डेढ़ इंच, लेकिन आपको अगर दो इंच लेना है तो दो इंच पे आप इसकी जो अंदर की मार्जिन होती है वो ले लीजिए। और उसके बाद स्केल से हम इसकी लाइन खींच लेते हैं। पूरी वीडियो देखिएगा, ये मत सोचिएगा वीडियो लंबी है तो उबने की ज़रूरत नहीं। अगर आप सही में कटिंग सीखना चाहते हैं ना तो पूरी वीडियो देखिए, आपको बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम यहाँ पे मैं आपको बताने वाली हूँ, चाहे आर्म से हो, कमर से हो, सबसे। तो चलिए अभी फिर हम पहले नीचे कमर की मार्किंग कर लेंगे। ये हम बैक पार्ट की कटिंग कर रहे हैं, तो कमर मैंने यहाँ पे साढ़े सात लिया। अभी एक चीज़ आपको यहाँ पे मैं बताती हूँ, ध्यान से सुनिएगा। चेस्ट जो भी आप लेते हैं ना, साढ़े आठ हो, साढ़े नौ हो, साढ़े दस हो, जो भी हो, उसमें आपको कमर है ना, अगर कमर की माप आपने सही नहीं ली है तो आप क्या कीजिए ना कि एक इंच कम करके, चेस्ट से एक इंच कम करके आप कमर ले लीजिए। जैसे ऊपर हमने साढ़े आठ लिया तो नीचे साढ़े सात लिया, और दो इंच की जैसे ऊपर में हमने मार्जिन दिया वैसे नीचे में भी दे दी है मार्जिन, ठीक है ना। तो ये चीज़ का ध्यान रखिए, क्योंकि जब हम फिटिंग डालने शुरू करते हैं ना, जब ब्लाउज रेडी करके, उस टाइम पर आप जो एग्जैक्ट जो उसके कमर के माप है उस माप से आप कर लीजिए, और ऐसे आपको यहाँ पे मार्किंग में कोई प्रॉब्लम ऐसी मतलब नहीं होगी। और अब चलिए यहाँ पे हम टक्स के लिए हम बात करेंगे। तो टक्स यहाँ पे पहले हम गले की तरफ से चार इंच पर पहले ले लेंगे और इसकी लेंथ हम चार इंच। अब यहाँ पर डिपेंड करता है कि गले की नेक की विड्थ और लेंथ जितनी होगी उसके अकॉर्डिंग यहाँ के जो टक्स है ना वो घटेंगे और बढ़ेंगे। एक इंच तो मैक्सिमम होने ही होने हैं, लेकिन अगर मान लीजिए आपकी नेक की जो लेंथ है बहुत लंबी है तो कमर आपकी उस समय ढीली हो सकती है, तो उस समय में ना आप यहाँ पे सवा इंच से डेढ़ इंच की आप यहाँ पे नीचे में टक्स मार सकते हैं, ले सकते हैं। नीचे की जो विड्थ है सो लेंथ तो आपको चार इंच ही लेनी है। तो अभी तो मैं यहाँ पर एक एक इंच पे ही लूँगी, क्योंकि यहाँ पे जो अभी हम नेक की लेंथ लेंगे दस इंच लेंगे और नॉर्मल लेंगे। जैसे बहुत लोग मटके गले में बहुत ही फैलता हुआ गला लेते हैं ना, तो उस टाइम पे कमर, क्योंकि गले बहुत ज़्यादा ऊपर में खुले होते हैं ना, तो कमर जल्दी लूज होती है, तो कमर बहुत कम करना पड़ता है। उस टाइम पे आप टक्स से यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। अभी हम आ जाएंगे आर्महोल के पास में। तो पहले यहाँ पे हम हाफ इंच अंदर डाउन कर लेंगे। ये झोल का बहुत बड़ा कारण होता है, जब हम आर्महोल में झोल के होते हैं ना प्रॉब्लम यहाँ पे, तो यहाँ पे यही झोल का बहुत बड़ा कारण हो जाता है कि आपने अगर अंदर से नहीं किया है ना तो बहुत ज़्यादा मतलब यहाँ पे थोड़े झोल जो आने लगते हैं, तो थोड़े से प्रॉब्लम आप यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं झोल के, ठीक है ना। बाकी मैं और आगे आपको बताऊँगी। अभी यहाँ पर जो है ना इसकी जो आर्महोल की जो हम जो डिप करते हैं बैक आर्महोल और फ्रंट आर्महोल, तो बैक के लिए हम यहाँ पे लेंगे डेढ़ इंच और फ्रंट के लिए एक इंच लेंगे। तो यहाँ पे हमने दोनों की यहाँ पे मार्किंग कर दी है। अब मैं आपको एक टेक्निक बताऊंगी, जुगाड़ बताऊंगी कि उस जुगाड़ से आप कैसे आर्महोल की गोलाई सही से दें। लेकिन खैर यहाँ पर मैंने पहले यहाँ पे हाफ इंच हमने डाउन कर दिया है और ये भी एक कारण होता है आर्महोल में झोल का। तो पहले देखिए यहाँ पे ये जुगाड़ है, ऐसे अगर आपके पास सीढ़ी हो ना तो आप सीढ़ी ले लीजिए और सीढ़ी रख करके इस लाइन से उस लाइन में मिलाया है तो ये जो है ना ये आपके बैक, बैक आर्महोल की गोलाई हो गई। और हम फ्रंट के लिए लेंगे फिर वो जो हमने लाइन खींची हुई है ना एक इंच पर, बस आपको सिर्फ लाइन से लाइन मिलानी है। जैसे हमने अंदर में हाफ इंच अंदर लेकर के जो लाइन खींची थी सो जो फिटिंग की यहाँ पे है और ये है, ये दोनों को और बाकी जो हमने डॉट डाले थे वो मिला करके रखिए और ऐसे करके आप खींच लीजिए। तो लीजिए ये हो गई ना परफेक्ट आर्महोल की गोलाई। यहाँ पर आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मैं बार बार बोलती हूँ ना कि आपने आर्महोल की गोलाई सही ढंग से नहीं दी है तो इस वजह से झोल आते हैं, ज़्यादा डिप कर लेते हैं या कम डिप करते हैं, बराबर नहीं होते। बहुत लोग बताते हैं इसमें प्रॉब्लम। तो यहाँ पर आप इस तरीके से सीढ़ी से कीजिए। सीढ़ी से करेंगे एकदम बिल्कुल ही गोल राउंड में जाएंगे, इतने आपके हाथ से नहीं जाएंगे अगर आप बिगनर्स हैं तो। तो हम जैसे हम मैं तो खुद दे देती हूँ, ऐसे ही देती हूँ, हाँ, लेकिन मैंने आप लोगों के लिए जुगाड़ बताया है। जब मैं शुरुआत में सीखती थी मैं ऐसे ही करती थी। अभी चलिए यहाँ पे मैंने नेक की जो विड्थ ली है वो टू एंड हाफ ली है। टू एंड हाफ जो है ना वो नेक की लेंथ पे डिपेंड करेगा। अगर नेक की लेंथ ज़्यादा लेंगे तो, अगर कम लेंगे तो टू एंड हाफ लीजिए। जैसे मैं यहाँ पे नौ या दस इंच पर आप मैनेज कर सकते हैं टू एंड हाफ को, लेकिन ग्यारह बारह इंच पर जाएंगे तो आपको नेक की जो विड्थ है कम करनी पड़ेगी। तो मैं तो यहाँ पे दस इंच पे ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे टू एंड हाफ में लिया है, विड्थ लिया है और लेंथ इसकी दस इंच ली है। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा। और नीचे में भी आप, नीचे जो आप आ जा, आ जाएँ, अगर नीचे में टू एंड हाफ नीचे में भी मार्किंग कर लीजिए, ऊपर में टू एंड हाफ और लेकर लाइन को आप मिला लीजिए। तो इस तरीके से गले की भी जो लेंथ है ना वो आड़े तिरछे नहीं जाएंगे, बराबर रहेंगे। और इसको आप शेप दे लीजिए।
अगर आप बिगनर्स हैं, आपको गले की शेप वगैरह सही ढंग से नहीं आती है तो आप क्या कीजिए ना कि गले की शेप के लिए भी बुक आती है। अगर ऑनलाइन आप सर्च करेंगे ना तो आपको गले की डिफरेंट डिफरेंट टाइप के गले के के डिज़ाइन के आती हैं, बुक आती हैं, आप उसके अकॉर्डिंग अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए और लेकर आप उससे भी आप चाहे तो बहुत आसानी से गले की जो डिज़ाइंस डाल सकते हैं। अब यहाँ पे हाफ इंच हमने डाउन किया। अब ये जो है ना हाफ इंच यहाँ से डाउन हुआ है अगर नेक की लेंथ कम हो तो, लेकिन नेक की लेंथ अगर ज़्यादा होती है तो फिर वो अपोजिट में वो डाउन होती है। इस पर भी मैंने वीडियो डाला हुआ है, लेकिन अगर आपको फिर से समझना है तो मैं फिर वीडियो बना दूँगी, आप कमेंट करेंगे तो। तो चलिए अभी हम क्या करते हैं, पहले हम फ्रंट बैक पार्ट को कट करके अलग निकालेंगे, क्योंकि हमें फ्रंट पार्ट में प्रिंसेस कट बनानी है और प्रिंसेस कट जो बनती है ना तो उसके लिए हमें कपड़े एक्स्ट्रा लेने होते हैं, या पेपर में कट कर रहे हैं तो पेपर भी एक्स्ट्रा लेना होता है। तो यहाँ पे चलिए पहले मैं क्या करती हूँ ना, यहाँ से आर्महोल को पहले आर्महोल बराबर हम दोनों की निकाल लेंगे, सिर्फ डिपनेस जो है ना वो नहीं देंगे, जो गहराई है या डेढ़ इंच और एक इंच की जो होती है वो नहीं देंगे। जो डेढ़ इंच की हमने ये दी है ना बैक पार्ट के लिए, जो सवा इंच की दी है वहाँ से मैंने कट किया है, डाउन कर लिया है शोल्डर को। और नेक का जो हमने जो जहाँ पे हमने विड्थ लिया वहाँ कट डाल देंगे, जिससे कि हमें अगले जो फ्रंट पार्ट में हमें पता चलेगा कि कहाँ तक नेक की बराबर सी, वैसे तो आप काउंट करके भी आप मेजर मेजरिंग टेप से डाल सकते हैं। तो चलिए अब यहाँ पे हमने दोनों को अलग अलग कर लिया है और यहाँ पे बैक पार्ट के साइड के जो एक्स्ट्रा पेपर है वो हटा लूँगी, और लेकिन हमें फ्रंट पार्ट के लिए जो पेपर एक्स्ट्रा है उसे हमें रखना है, क्योंकि प्रिंसेस कट में टक्स देने के कारण हमें एक्स्ट्रा पेपर या एक्स्ट्रा कपड़े जिस पे कटिंग कर रहे हो वो एक्स्ट्रा लगने वाले हैं। तो चलिए पहले क्या करते हैं ना कि आर्महोल की जो है ना यहाँ पे लेंथ ले लेते बराबर, क्योंकि फ्रंट आर्महोल की गोलाई हमें देनी है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे सीधी लाइन, चूँकि छः इंच हमने लिया था ना, तो छः इंच पे हमने आर्महोल का ये लाइन हमने ले ली है। और चेस्ट वगैरह जो ली है, चेस्ट और वेस्ट, तो यहाँ पर जो बढ़ाने का है ना वो ऊपर में चेस्ट में बिल्कुल नहीं बढ़ाना, चेस्ट में आपको बराबर लेना है। जैसे साढ़े आठ और साढ़े दस जो हमने ली है, साढ़े आठ पे चेस्ट की मार्किंग की है, थर्टी फोर का one fourth, eight and half, साढ़े आठ इंच वो, और दो इंच जो हमने मार्जिन ली थी वो लेकर के यहाँ पे तो हमने बराबर, यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं बढ़ाना है क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा ज़रूरत नहीं है बढ़ाने की। अगर आप चाहें तो बहुत से बहुत आप मतलब हा, हाफ इंच आप यहाँ पे बढ़ा लीजिए ऊपर में, वैसे मैं नहीं बढ़ा रही अभी। और अब हम बैक का यहाँ पर जो बैक पार्ट है, बैक पार्ट की जो मार्किंग कर लेते हैं और नीचे में हमें बढ़ाना है, यहाँ बढ़ाना है क्योंकि टक्स हमें नीचे में देनी है फ्रंट पार्ट में भी। तो यहाँ पे मैंने पहले बराबर मार्किंग तो कर ली है। अब जो दो इंच हमने लिया था एक्स्ट्रा लूजिंग के लिए, वहाँ पे हम हमें यहाँ पे अंदर में डेढ़ इंच की मार्जिन चाहिए। तो डेढ़ इंच की मार्जिन तो साढ़े सात कमर में थी और डेढ़ इंच और हम डालेंगे तो कितनी हो जाएगी, नौ इंच हो जाएगी। तो नौ इंच पर हमने पहले उसकी पहली मार्किंग फिटिंग की डाली है और लूजिंग दो इंच डाल दी है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, नीचे में डेढ़ इंच बढ़ाना है। अब ऊपर में जो नेक की विड्थ पे हमने कट डाली थी वो और साढ़े पाँच इंच ऊपर की नेक की लेंथ ले लेनी है तो यहाँ पे मैंने ले लिया है और उसकी लाइन खींच लीजिए और उसे कोई भी शेप आप दे सकते हैं। तो मैं यहाँ पे राउंड शेप दे दूँगी। तो पहले गले का भी मैटर यहाँ पे हम क्लियर कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं ऐसे इसे शेप दे देती हूँ, दे तो कोई भी शेप आप दे सकते हैं। मैं नॉर्मल आपको बता रही हूँ, यहाँ पे कोई शेप दे लीजिए। अब हम यहाँ पे प्रिंसेस कट की जो शुरुआत करेंगे तो ये ध्यान से देखिए। यहाँ पे हम टक्स पॉइंट ले रहे हैं, दस इंच पर हमने लिया है टक्स पॉइंट, ऊपर से आपको रख के टक्स पॉइंट लेनी है। अब यहाँ पे थर्टी फोर इसकी Chest है, चौंतीस इंच, तो इसका हमें दसवां हिस्सा हमें यहाँ पे लेना है। तो हम उसे दस से हम उसकी उसको डिवाइड करेंगे तो थ्री पॉइंट फोर इंच होगी। अब वहाँ पर हम इधर से टेप रख करके थ्री पॉइंट फोर इंच पर हम मार्क करेंगे। जहाँ पे हमने टक्स के लिए पॉइंट डाली है ना, उसी लाइन में हमें सीधी लाइन रख कर ऐसे करके पॉइंट देनी है। तो बराबर पॉइंट आई है, अगर आगे पीछे आए तो आप पॉइंट को सही कर लीजिए वहाँ पे, लेकिन थ्री पॉइंट फोर इंच पर है आपको लेनी है। और लेकर के ये टक्स हो गई। अब यहाँ से ही मेन हम जो टक्स देंगे तो ये हो गई चार इंच की टक्स देनी है, तो इसकी हम एक सीधी लाइन खींच लेते हैं। अब दोनों तरफ हमें डेढ़ डेढ़ इंच चाहिए, क्योंकि तीन इंच की हम यहाँ पे टक्स ले रहे हैं, तो डेढ़ इंच इधर से, तो मैं यहाँ पे तीन को मैंने बीच में डाला है और बराबर से डेढ़ डेढ़ इंच की आप मार्किंग करके दोनों तरफ से और ये टक्स ले लेंगे। तो यहाँ पे टक्स हो जाएंगी। तो इसे चलिए हम लाइन खींच लेते हैं। तो ये यहाँ पे हमें तीन इंच की हमें टक्स देनी है। तो हमने एक्स्ट्रा जो यहाँ पे कपड़े मतलब पेपर बढ़ाए हैं वो तीन इंच हो गई। तो ये मैनेज कर, ये जो मेन टक्स यही होती है। अब प्रिंसेस कट की हम शेप देंगे, तो पहले यहाँ आर्महोल की शेप हाफ इंच चूँकि हमें यहाँ पे डाउन करना है उससे, तो करके हम यहाँ पे हाथों से ही दे लेते। तो ये हो गई, ये आर्महोल हो गई। अब यहाँ से यहाँ इस लाइन को हमें मिलाना है। तो अब हम इसके लिए क्या करेंगे, फिर से अपनी जुगाड़ को निकालेंगे और उस जुगाड़ को डाल के कर्व करेंगे। तो पहले मैं आपको बताती हूँ, यहाँ पे जो ये जो है ना, देख सकते हैं यहाँ पे साढ़े सात में मैंने मार्क किया है। ये जो Chest हमने बैक पार्ट में दिया था साढ़े सात, अब हमें वहाँ पर ये जो है ना साढ़े सात है, तो यहाँ पर हमें क्या करना है, डेढ़ इंच हमें बढ़ाना है। तो साढ़े सात में हम डेढ़ इंच डालेंगे तो नौ इंच हो जाएगी। तो मैंने जैसे बताया था आपको, तो नौ इंच पर हमने मार्क, तो ये हमारी मेन मार्किंग हो गई। अब दो इंच हम और बढ़ा लेंगे ये, तो यहाँ पे आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। तो ये देखिए, अब हम यहाँ से फिटिंग से फिटिंग की और मार, मार्जिन से मार्जिन की फिटिंग से फिटिंग की हम लाइन मिला लेंगे। तो ये हो गई, अब मेन ये हो गई है यहाँ पे। तो यहाँ से अब हम फिटिंग की मार्किंग जो है वो हम कर लेते हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि बैक जब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग करती हैं तो एक्स्ट्रा हमें पेपर लगता है या एक्स्ट्रा हमें कपड़ा लगता है, जो भी हम जिस चीज़ पे कटिंग कर रहे हो। तो ये हो गई। अब यहाँ से हमें ये, अब यहाँ से हमें इस लाइन को मिलाना है, जो मेन प्रिंसेस कट की जो शेप देनी है। तो हमने लिया फिर से अपने जुगाड़ को, और यहाँ हमें एक कर्व देना होता है जो पॉइंट बनती है जहाँ से। तो मेन मेन जो हमने लाइन, एक सीधी लाइन जो पहले टक्स के लिए ली थी, वहाँ से उस लाइन को मिलाकर हम एक कर्व दे देंगे पहले, थोड़ी सी हल्की कर्व। आपको कुछ भी पता नहीं चल रहा है कि यहाँ पे कर्व है, लेकिन ये एक कर्व आई है, पॉइंट वाली कर्व आ गई है। इसको ऐसे गोल राउंड दे करके कर्व दे दीजिए और उसे ला करके आर्महोल में आपको मिला देनी है। तो यहाँ से ये लाइन, ये यही लाइन मेन हो गई और यहाँ ये पॉइंट हो गया है। ये पॉइंट जब हम सिलाई भी करेंगे ना तो दोनों पॉइंट जब मिलेंगी ना तब जाके आपके जो पफ है ना वो रेडी होंगे ब्लाउज़ में। तो इस चीज़ का, इस पॉइंट का बहुत ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आप उसको ऐसे राउंड दे देंगे तो ज़्यादा ऐसे पेन से सीधा अगर आप लाइन खींचते हैं या चौक से तो उतनी कर्व नहीं आती है, वो एक पॉइंट बन जाती है वहाँ पे आकर के। और यहाँ से जो हाफ इंच की डाउन हमने की थी वो करके आर्महोल की जो हमने यहाँ पे गोलाई ले लेते, मतलब जो उसकी शेप देनी है, ड्रिप करना है वो कर लिया हमने। अब चलिए प्रिंसेस कट की मेन कटिंग करते हैं। तो इसके टक्स को कट करके हटा लेंगे और इसलिए हमने साइड से कपड़े बढ़ा लिए हैं। तो यहाँ पे ये हो गई है। और सेम इसी मेथड से सेम चीज़ आप जा कर के डायरेक्ट कपड़े पे भी कटिंग कर सकते हैं और कटिंग करके आप बना सकते हैं, क्योंकि हमें जो एक्स्ट्रा लेना था हमने पेपर में ही एक्स्ट्रा मार्जिन ले ली है। तो ये डायरेक्ट आप कपड़े पे भी कटिंग कर सकते हैं इस तरीके से। और ये जो है ना यहाँ पे इससे टक्स पॉइंट है, लेकिन आप कपड़े पे डायरेक्ट अगर बिगनर से डायरेक्ट कपड़े पर तब कटिंग कीजिएगा जब आपके पेपर कटिंग परफेक्ट हो। तो यहाँ से ये हो गई है, कटिंग हो गई है। ये पॉइंट के पॉइंट को मिलाना है और इसको आप पेपर कटिंग पे भी टक्स मार के रखेंगे और जब आप कपड़े की कटिंग करेंगे तो वहाँ पे भी कपड़े पे भी टक्स मारेंगे ताकि आपको सिलते समय पता चले कि कहाँ टक्स लेना है। गले को कट करके यहाँ पे गले की कटिंग करके निकाल लेते तो इससे एक्चुअल जो शेप होता है ना वो पता चलता है। तो दिख रहा है ना आपको एकदम से इसकी शेप हो गई है। बैक पार्ट के भी जो नेक है उसे भी मैं कट करके हटा देती हूँ ऐसे। तो इसमें भी आप कोई भी शेप आप कट कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने आपको बताया है कि कमर में अगर कमर से लूज होती है, कपड़े पीछे की तरफ उठते हैं कमर में, तो अगर ज़्यादा लूज होती है तो वहाँ से आप टक्स को टाइट करके सही कर सकते हैं। नेक की लेंथ पे, नेक की विड्थ पे टक्स डिपेंड करता है, इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। दूसरा है कि आप प्रिंसेस कट की जब आप कटिंग करते हैं तो आप टक्स पॉइंट को कट कर लीजिएगा। और फ़ैन चल रही है ना इसलिए बार बार पीसेस जो इसकी है ना उड़ रही है और मैं उसे पकड़ रही हूँ। तो खैर चलिए यहाँ पे हो गई ना कटिंग, बहुत अच्छे से हो गई है। ऐसे आप करके परफेक्ट कटिंग जब आप करने लगे ना तो डायरेक्ट आप कपड़े पे भी इस तरह से कट कर सकते हैं। ये है थर्टी फोर चेस्ट की है, थर्टी टू की मैंने बताई है। अगर आपने नहीं देखा है तो जाइए जा कर के उस वीडियो को भी देखिए। और ये थर्टी फोर है। तो फ्रेंड मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने अभी तक इससे पहले भी मैंने प्रिंसेस कट की बताई है, लेकिन ये मैंने थोड़ा इजी कर दिया है आप लोगों के लिए। तो वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। और मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है कमेंट करके ज़रूर बताइए। उसी के साथ कोई और टॉपिक समझनी हो तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं उस पर वीडियो ज़रूर लेकर के आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय।